दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके इस यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम आपके जो प्रेफरेंस लिंक स्टार्ट होने वाला है उसके रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें जो है वो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास वीडियो होने वाली है। इस वीडियो को एंड तक देखिए दोस्तों, because I am sure और मैं इस चीज़ की गारंटी देता हूँ, आपसे वादा करता हूँ कि वीडियो को एंड देखने के बाद एंड तक देखने के बाद आपका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो वीडियो में फ़िलहाल आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें, वीडियो को Like करें और शेयर करें। देखिए, Subscribe करने से ये होगा कि आपको नए नए ऐसे ही अपडेट्स मिलेंगे और जितना पॉसिबल हो सकता है दोस्तों इस वीडियो को शेयर करें आपके दोस्तों के साथ, ग्रुप्स में, फेसबुक मैसेजेस में, व्हाट्सएप मैसेजेस में, Instagram पे, हर जगह इस वीडियो को जो है वो शेयर करें। ठीक है, और अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है, कोई डाउट या कोई क्वेरी, तो आप मुझे Instagram पे या किसी भी सोशल मीडिया पे जाके मैसेज करें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखें दोस्तों, मैंने आ, कल रात को आपके साथ डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसी जो है वो आ, शेयर की थी दोस्तों, और मैंने आपको समझाया था किस तरह से यहाँ पे number of category of post advertise और यहाँ पे पोस्ट फील्ड, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको समझाई थी। फ़िलहाल मुझे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अभी भी कुछ मैसेज कर रहे थे कुछ कैंडिडेट्स कि सर जो प्रेफरेंस लिखे है वो कब स्टार्ट होगा। ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखें दोस्तों, जो आपका प्रेफरेंस लिंक है दोस्तों, प्रेफरेंस लिंक आपका आज के यानी तीन तारीख के बारह बजे स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, बारह बजे, आज दोपहर के बारह बजे आपका प्रेफरेंस लिंक स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन उससे पहले मेरी मेरा एक स्ट्रॉन्ग मैसेज रहेगा आपको दोस्तों, बहुत ही सोच समझ कर, बहुत ही ज़्यादा डीप एनालिसिस करने के बाद ही जो है वो आप अपना डिपार्टमेंट का प्रेफरेंस दें। ठीक है, because ये पूरी लाइफ का जो है वो डिसीजन होगा आपका। ठीक है, अगर आपका कोई डाउट होता है किसी डिपार्टमेंट को लेके, इसमें क्या होता है क्या नहीं होता, या अगर आपको पता नहीं है, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप किसी भी फॉर एग्जांपल अगर आप चाहते हैं कि भाई मैं हेल्थ डिपार्टमेंट में जाऊंगा, तो अब हेल्थ डिपार्टमेंट में है तो जाना है आपको, तो पहले आप हेल्थ डिपार्टमेंट में किसी किसी कंसर्न इंसान से पूछिए कि भाई क्या क्या काम होता है, कैसा काम होता है, वगैरह वगैरह। इसी तरह से और मैं एक चीज़ यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूँगा दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे कुछ जो है वो फार्मेसी करके होते हैं, फार्मासिस्ट होते हैं, जूनियर फार्मासिस्ट, या किसी ने बी फार्मा किया होता है, या किसी ने डी फार्मा किया होता है, या लेबोरेटरी असिस्टेंट किया होता है, मतलब मेडिकल के जितने भी कोर्सेज़ किए होते हैं, तो उन कैंडिडेट्स को मैंने मैं कहूँगा कि भाई अगर आपने ऐसा मेडिकल का कोई कोर्स किया है, ऐसा डिप्लोमा किया है, डिग्री की है, तो आप जो है वो जाएं, आप ज़रूर वही हेल्थ का ही डिपार्टमेंट चूज़ करें, क्योंकि this is going to help you in future a lot. हो सकता है आपके चांसेस बढ़ेंगे आपकी प्रमोशन के। तो आप जिस भी फील्ड में हैं, जो भी फील्ड जिस भी फील्ड में आपने पढ़ाई की है, उस फील्ड को अगर आप चूज़ करते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अब मैं बात करूंगा P W D R and B की, ठीक है। अब आप में से कोई कैंडिडेट होंगे जिन्होंने डिप्लोमा किया है या होगा इंजीनियरिंग में, ठीक है, सिविल में, सिविल में किया होगा या मैकेनिकल में किया होगा, ठीक है। तो आ, अब कुछ कैंडिडेट्स जो है वो आ, जिन्होंने सिविल में डिप्लोमा किया होगा, वो अगर उनको अगर ऑप्शन मिलता है P W D R and B choose करने का, तो आई से डेफिनेटली दोस्तों आप जाएं, आप P W D R and B का ऑप्शन रखें, क्योंकि this is going to help you a lot. अब मैं ये नहीं कह रहा कि भाई आपको क्लास फोर से सीधा इंजीनियर बना दी जाए, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। बट हाँ, ये चीज़ ज़रूर होगी कि आपकी फील्ड का है भाई, आपको सर्वेइंग सर्वेइंग आप प्रैक्टिकली करोगे, आप डिपार्टमेंट में बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। आप सीखोगे अपने सीनियर्स से, जेईज से, लिटरली। फिर आप फिर जब आपकी आ, मतलब जेई की रिक्रूटमेंट होगी तो आ, आप उसमें से अगर जाते हैं तो आपने ऑलरेडी बहुत कुछ सीखा होगा, तो this will help you a lot दोस्तों, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इस चीज़ का आपने खास ख्याल रखना है। अब मान लीजिए कोई और कैंडिडेट है जिसने जो है वो जो मतलब जिसने डिप्लोमा इंजीनियरिंग किया है, तो उसको जल शक्ति जल शक्ति मिलता है, जल शक्ति डिपार्टमेंट उसको मिलता है, तो वो जल शक्ति को भी चूज़ कर सकता है, क्योंकि वहाँ पे भी आपको अपने कोर्स के रिलेटेड, फील्ड के रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा सीखने को मिलेगा। तो अगेन ऐसे दोस्तों, आप अपनी फील्ड, जिस भी फील्ड में आपने पढ़ाई की है, आपने सिंपल आर्ट्स किया है, तो आप कोई भी ले सकते हैं, that is up to you, that is your choice, ठीक है। तो आप जो है वो कोई भी डिपार्टमेंट लें, लेकिन अगेन ऐसे अगर किसी ने बीएससी एग्रीकल्चर किया है, यानी कि जो बीस अगस्त 2020 के बाद ग्रेजुएट हुआ है बीएससी एग्रीकल्चर, तो वो जो है वो अपना एग्रीकल्चर में ले सकता है, सेरिकल्चर, फिसिकल्चर, फ्लोरिकल्चर में ले सकते हैं, ठीक है। तो बाकी दोस्तों कोई और र्यूमर होती है कि एक र्यूमर फैलाई जा रही थी कि भाई एग्रीकल्चर का मर्ज होने वाला है, एटसेट्रा एटसेट्रा, तो उन सभी र्यूमर्स पे आप ध्यान ना दें। आप जो है अभी के लिए प्रेफरेंसेस आपको मांगे जाएंगे, आपको प्रेफरेंसेस भरने हैं। बारह बजे आपका प्रेफरेंस लिंक स्टार्ट हो जाएगा। और आ, मैं अगेन ऐसे दोस्तों, मैंने आपके साथ पीडीएफ शेयर की है अपने ही टेलीग्राम चैनल में। यहाँ पे आपके साथ एक बार फिर मैंने लेफ्ट ओवर वैकेंसीज़ की पीडीएफ शेयर की हुई है। इसमें आप चेक कर सकते हैं कैटेगरी वाइज और कार्डर वाइज कौन सी वैकेंसी जो है वो अभी आ, अभी वैकेंट है, कितनी वैकेंसीज़ आपको आ, बची हैं आपकी रेस्पेक्टिव कैटेगरी में, ठीक है। तो ये पीडीएफ भी जो है आप डाउनलोड करें, आप मेरे टेलीग्राम पे चैनल पे जाके, तो टेलीग्राम चैनल भी साथ में ही आप ज्वाइन करें, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अगर आप टेलीग्राम अगर आप गवर्नमेंट जॉब्स के लिए पढ़ रहे हैं तो टेलीग्राम चैनल मेरा ज़रूर ज्वाइन करें। अल्टीमेटली ये पीडीएफ भी जो है वो आपको आ, मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी, ठीक है। तो अब आपने यही करना है कि आप अपने एक लिस्ट बनाएं फेवरेट डिपार्टमेंट्स की, वन टू थ्री फोर five, कम से कम सात से आठ डिपार्टमेंट्स की आप लिस्ट बनाएं। उसमें आप देखिए नंबर वन क्या रखना है आपने, number two, number three, number four. अब ऐसा नहीं है कि जैसे ही लिंक स्टार्ट हो गया तो कुछ भी डाल दिया आपने, बिल्कुल नहीं दोस्तों, ब्लाइंडली नहीं करना है। और आपको इस डाउट में भी नहीं रहना कि भाई अगर मैंने मैं मैंने डिपार्टमेंट चूज़ नहीं किया तो क्या मुझे मिलेगी, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर आप thirty four hundred selection candidates list में आए हो थर्टी फोर हंड्रेड में, तो आपको जो है वो ऐसा करना चाहिए, आप थर्टी फोर हंड्रेड की कैटेगरी में अगर आए हैं तो आप ऐसा करें कि आपको फिर ध्यान से मतलब बहुत ही सोच समझ के अपने डिपार्टमेंट के प्रेफरेंसेस देने होंगे। और यही मैं वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट्स को भी बताऊंगा जिनका नाम पहले नहीं था और जिनका नाम अब लिस्ट में है, तो उनको मैं यही कहूँगा कि आप जो है वो ऐसा करें कि आप अपनी कैटेगरी में कैटेगरी के हिसाब से देख के अपने डिपार्टमेंट्स को लिस्ट बनाएं, फेवरेट डिपार्टमेंट, और उसी हिसाब से अपना प्रेफरेंस दें, ठीक है। तो मुझे लगता है आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही है। मज़ीद आपका कोई क्वेश्चन होता है दोस्तों मुझे Instagram पे जाके डायरेक्ट हिट करें। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।